चलिए आज बनाते हैं मैदा और आटे का फूली फूली Soft Poori. आप एक बार इस तरीके से मैदा और आटे का पूड़ी ज़रूर बनाएं, सभी को काफ़ी पसंद आएंगे। अगर हमारी वीडियो आपको हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए पूड़ी बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें डो लगाना है। एक बड़ा बर्तन लेना है, इसमें हमें डाल देना है एक कटोरी मैदा। आप कोई भी कप या कटोरी ले सकते हैं। उसी कटोरी से हमें एक कटोरी गेहूं का आटा लेना है। अभी हमें इसमें डाल देना है आधा छोटी चम्मच नमक, एक चम्मच हमें इसमें घी या तेल डालना है। मैं घी डाली हूँ, आप तेल भी ले सकते हैं। इसे मिक्स कर लेना है। बहुत ज़्यादा हमें मोयन नहीं करना है, नहीं तो आपका पूड़ी खस्ता बन जाएगा। इसे मिक्स करने के बाद हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इसका हमें एकदम सॉफ्ट डो लगाना है। जैसे आप रोटी बनाने के लिए डो लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही डो लगाना है। अगर आप हार्ड डो लगाइएगा तो उसका पूड़ी बढ़िया नहीं बनेगा, मुलायम नहीं बनेगा। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छे से गूंथना है। जितने अच्छे से आप आटे को गूंथिएगा उतना ही बढ़िया, उतना ही सॉफ्ट आपका पूड़ी बनेगा। इसीलिए आटे को बहुत ही अच्छे से गूंथना बहुत ज़रूरी है। इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं आटे अच्छे से गूंथ चुके हैं। इसे हमें कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रखना है, जिससे आटे अच्छे से फूल जाएंगे। इसे रखे हुए 15 मिनट हो चुका है। अभी हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आटे का डो एकदम चिकना होना चाहिए, तभी आपका पूड़िया बहुत ही सॉफ्ट और बढ़िया बनेगा। देख सकते हैं इस तरीके का अच्छे से इसे मिला लेना है। और अभी हमें इसे छोटे-छोटे लोई में तोड़ लेना है। आप पूड़िए के साइज़ को छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं। आपको अगर बड़ा पूड़ी बनाना है तो आप लोई को बड़ा तोड़ें। इसी तरीके से हमें सारे लोई को तोड़ लेना है बराबर बराबर, जिससे सारे पूड़ियाँ लगभग बराबर बनेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं सारे लोई बन चुके हैं। चकला लेना है, लोई पे हमें दोनों तरफ थोड़ा सा घी या तेल लगा देना है और इसे हमें बेलना है। आप चाहे तो सूखा आटा भी लगा सकते हैं।
हमें इस तरीके से बेलना है। इसे हमें बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है, ना बहुत ज़्यादा पतला बनाना है। जैसे रोटी बनाने के लिए बेलते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से बेलना है, क्योंकि मैदा है तो थोड़ा सा सिकुड़ता है। इसी तरीके से हमें सारे लोई को बेल लेना है। सारे पूड़ियों को बेल कर तैयार कर लेना है। अभी हमें इसे फ्राई करना है। कढ़ाई में डाल देना है घी, आप तेल भी ले सकते हैं। घी को अच्छा गर्म होने देना है। देख सकते हैं घी काफ़ी गर्म है। अभी हमें इसमें पूड़ी को फ्राई होने के लिए डालना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम टू हाई रखना है और इसे हमें हल्का ऊपर से प्रेस करना है, जिससे पूड़ियाँ काफ़ी आसानी से फूल जाती हैं। थोड़ी देर बाद इसे पलट लेना है और दोनों साइड से हमें इसे फ्राई कर लेना है। अभी हमें इसे निकाल लेना है। इसी तरीके से हमें सारे पूड़ियों को तल कर तैयार कर लेना है। आप इसे ग्रेवी वाली सब्जी के साथ सर्व करें, सभी को खूब पसंद आएंगे। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये पूड़ी की रेसिपी आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.